हेलो प्रेंट्स कैसे हैं आप सब आप आप सब अच्छे होंगे और आज मैं आपके साथ शेर करने जा रही हूं अपना दोपहर का लंच रूटीन तो चलिए पर स्टार्ट करते हैं अच्छे को अच्छे में आप सब्सक्राइब करते हैं। तो यह जो डाले हैं मैंने कलमंगवाई थी तो घर में इतने काम होते हैं कि इनको धूपने रखना और साफ करना मुझे दिहानी नहीं रहा चलो अब मैं थोह सा स्कमान कर लेती हूं बाकी का काम में बाद में करेंगें कि मुझे आज मूं की और यह मसूर की मिक्स डाल बनानी तो मैंने इसको ना सुखा लिया है जिससे कि दाल चिक्के नहीं क्योंकि यह मैंने बरतन अभीद हो रहे थे और थोड़े से गीले हो रहे थे प्रक्शत कर लिएक कि हो किे जुष मान२क्णत कर लोड़े भीब की मान२क है कर दो कर दो कर दो कर दो को कर दो कर दो कर दो प्रप्ट यस्टी बनारे रिजने शोषब कर खुछब कि दिए स्टमाब गड दिए सिरा जाग दो लो खुछगं करेंक 지금까지 ऐनारी ड्रूमाइट के अइस्टी। ते opportunities कि लो पेकर औरुदबorta करेंक च viral dalam वोकульिंट आड़ेंक लगष लग्षणाईर्ण कीछ अज़नां आफ़या में और दोला है समा और आब कीछब़ाईर आफ़ 00.15 अब बाद से लाले हैं आप में लेखा खाना तो सारा बन चुका है जैसे की दावाल, भूजी और रायता अब मैं आटा तयार करके लख लेती हैं उसके बाद प्रूटी से ग्रूमी कर दो में अब प्रूमीर झाल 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 तो प्रेंट समारा खाना तयार हो चुका है चलिए हम ठाली तयार कर लेती हैं झाल झाल तो प्रेंट्स देखिए आज का हमारा दुपहर का जो लंज है वो तयार हो चुका है और आज के लंच में मैंने बनाया है और ये मूंग और मसूर की छिलके वाली दालोती ने मिक्स बनाई है और ये गर्म गरम घीवाली रोटी और ये है बथुए की भूजी गाजर मूली का अचार क्योंकि अगर सर्दियों की दुपहर का खाना है तो फिर गाजर मूली के अचार को तो हम भूली नहीं सकते तो फ्रेंट्स ये ता हमारा आज का खाना कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरू बताईएगा अगर नए है तो प्लीज मिझे सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो फ्रेंट्स फाइनली सारा खाना जो है बन चुका है और खाना मनाते बनाते थंड में मैं थोड़ा सा थंडी भी लगने लगी चलिए थोड़ी सी देर धूपने बैठ जाते हैं